और YouTube channel chemistry by kv. अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों को ऐसी वीडियो इसी चैनल पे मिलती रहेगी। आप लोगों के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो आज सॉल्व होने वाले हैं। पहला क्वेश्चन सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, टोटल कितने क्वेश्चंस आएंगे हमारे एग्जाम में? तो हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे बच्चों, और उसमें से नाइन्टी क्वेश्चन होंगे पीसीबी के और टेन क्वेश्चन होंगे जनरल, जिसमें आएगा जनरल नॉलेज एंड रीजनिंग। बच्चों मैं आप लोगों को एक चीज़ अच्छे से बता दूं, जिसने भी जिसने भी जीके पे फोकस करा वो कभी भी इस सिलेक्शन को नहीं ले पाएगा। बिल्कुल सही बात है। बहुत सारे चैनल हैं, मैंने भी यूट्यूब पे एक दो चैनल देखे हैं, उनका नाम मुझे नहीं बताना, बट वो चैनल बच्चों को ये बोल रहे हैं कि आप सिक्स मंथ का जीके पढ़िए, वन ईयर का जीके पढ़िए। अरे यार, हमारे पास टाइम कम है, इस टाइम को हमें कंज्यूम करना है। मैं आप लोगों को रियल बात बता दूं, तीन या चार क्वेश्चन तो उन दस में से, दस जो जनरल क्वेश्चन आते हैं उनमें से तीन या चार क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो कोई भी कर देगा, मैं कर दूँ, आप कर दे, कोई भी कर देगा। बाकी बचे सिक्स क्वेश्चन, उन छः क्वेश्चन के लिए हमें क्यों अपना टाइम वेस्ट करना है? हमें सिर्फ और सिर्फ पीसीबी पे फोकस करना है बच्चों। हमारा हमारा जो स्टूडेंट है लास्ट ईयर का, आप लोग जानते हैं फोर्टीन्थ रैंक आई है, ऑल इंडिया रैंक फोर्टीन्थ, और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ नीट की प्रिपरेशन करी थी, पीसीबी उन्होंने तैयार करा, ना तो उन्होंने जीके को देखा ना उन्होंने रीजनिंग को देखा। फिर मैं बोल दूं, जो रीजनिंग और जीके में पड़ेगा उसका कुछ भी नहीं होना। देखिए जीके जो है ना अनंत है, जीके अनंत है, ऐसा तो है नहीं कि आपने ये पढ़ा तो यही लाइन आएगी। खुद सोचिए, क्या जीके कहीं किसी बुक में डिसाइडेड है क्या? नहीं है जीके, अगले की मर्जी, अगला कुछ भी पूछे, राइट है ना। तो आप लोग एक क्वेश्चन दिमाग में क्लियर कर चुके होंगे कि आपको पीसीबी पे फोकस करना है। ओके बच्चों, चलिए सेकंड क्वेश्चन हमारा सेकंड क्वेश्चन है कि हमें इलेवेंथ पे फोकस करना है या ट्वेल्थ पे। बच्चों ध्यान रखना, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था, हर वीडियो में बताया, लेकिन आप नए हैं तो आपके लिए है बच्चों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात है, किसी को नहीं बतानी है। ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना है। इलेवेंथ के जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं ना, जैसे केमिस्ट्री में देखिए पीरियोडिक टेबल, उसके बिना केमिस्ट्री है नहीं, उसको पढ़ना है। केमिकल बॉन्डिंग उसको पढ़ना है, एक बची थर्मो, बाकी क्या बचा, यही बचे, तो तीन तो इलेवेंथ के हो गए, और बाकी सारा का सारा केमिस्ट्री कहाँ से पढ़ना है हमें, ट्वेल्थ से। फिजिक्स तो पूरी की पूरी ट्वेल्थ से, फिजिक्स में ज़्यादा लोड नहीं लेना है, ओके। और इलेवेंथ के थोड़े बहुत फॉर्मूले देख लेना। बायो, बायो देखिए बच्चों, ट्वेल्थ का पार्ट है ना बायो में, वेरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इलेवेंथ का भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे आप लोगों को पढ़ना है, ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना है, लेकिन इलेवेंथ के कुछ कुछ चैप्टर, जैसे मैंने अभी बताया केमिस्ट्री में तीन chapter, periodic, chemical bonding and क्या बताया था, थर्मोडायनेमिक। वैसे ही फिजिक्स में तीन चार चैप्टर आपके होंगे, वो आप लोग देखिए जहाँ से ज़्यादा वेटेज होता है। बायो में आप लोग देखिए, आपको लगता होगा कि हाँ ये इंपॉर्टेंट, देखिए aiims bsc nursing में कोई सिलेबस डिसाइड नहीं किया है, कुछ भी नहीं बताया है कि क्या सिलेबस होगा, किस प्रकार से क्वेश्चंस आएंगे, इतना बता दिया भाई थर्टी थर्टी क्वेश्चन आएंगे। तो आप लोगों को ऐसे ही करना है। जो लास्ट ईयर स्टूडेंट हैं, हम लोगों ने उनसे पूछा है और उसके बाद आप लोगों को बताया है कि ये ये करना है। तो आप लोग जानते होंगे कि आप लोगों को अब इन थोड़े से दिनों में किस प्रकार से स्टडी करना है कंटिन्यू। उन टेन क्वेश्चन में जो पढ़ा ना उसका सिलेक्शन नहीं होगा, सीधी सी बात है। उन टेन में से तीन या चार तो आप कोई भी जनरल बच्चा भी, दसवीं क्लास का बच्चा भी उन टेन में से फोर क्वेश्चन तो कर लेगा, तो क्यों उनके पीछे अपना टाइम वेस्ट करना। एनसीईआरटी फॉलो करना है। अगले क्वेश्चन का आंसर एनसीईआरटी करे क्या करे, एनसीईआरटी ही फॉलो करना है। एज it is line आती है। और फिजिक्स बच्चों बहुत ईजी आएगी, ध्यान रखना, फिजिक्स इतनी इजी आएगी, अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बिल्कुल बिंदास तरीके से इस एग्ज़ाम को आप क्रैक कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। aiims दिल्ली आप ले सकते हैं, बिल्कुल कहीं पे भी दिक्कत नहीं है। और सीटें भी बड़ी हैं, सीटों के बारे में मैंने बताया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा कितनी सीट है, यानी aiims दिल्ली में कितनी है, ऋषिकेश वगैरह में कितनी, यानी टोटल जो seats हैं उसमें आप लोगों को पता लग जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है, और हाँ कि पेपर इंग्लिश में आएगा या हिंदी मीडियम में आएगा, बच्चों ध्यान रखना पेपर बोथ मीडियम लिखा हुआ है। मैंने आप लोगों को प्रूफ के साथ सौ बार बता दिया है, हिंदी इंग्लिश में कंफ्यूज ना होए। तो फटाफट से प्रिपरेशन में लग जाइए और एक भी मिनट आप लोगों को वेस्ट नहीं करना है। ओके, बिल्कुल लगे रहिए। Thank you for watching.